सुप्रीम कोर्ट की सख्ती के बाद चुनाव आयोग ने गुरुवार को इलेक्टोरल बॉन्ड का पांच साल का डेटा अपनी वेबसाइट पर जारी कर दिया। भारतीय स्टेट बैंक की ओर से दी गई डिटेल पर चुनाव आयोग ने इलेक्टोरल बॉन्ड डोनर्स की लिस्ट जारी की है। चुनाव आयोग की ओर से दी गई डिटेल के अनुसार सबसे ज्यादा चंदा भारतीय जनता पार्टी को मिला है। पांच साल में बीजेपी ने 60 अरब से भी ज्यादा रकम के इलेक्टोरल बॉन्ड इन कैश किए हैं। पार्टी ने 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले 17 करोड़ इन कैश किया था। चुनाव आयोग की ओर से दी गई डिटेल में यह नहीं बताया गया है कि किस डोनर ने किस पार्टी को चंदा दिया है। फिलहाल सिर्फ यही जानकारी दी गई है कि किस डोनर ने कितना चंदा दिया और किस पार्टी को कितना चंदा मिला, लेकिन किसने किसको दिया इसका ब्यौरा नहीं दिया गया है। पांच सालों में सभी राजनीतिक दलों को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए बारह करोड़ का चंदा दिया गया है। इसमें से 6060 करोड़ बावन लाख का चंदा बीजेपी को मिला है। चुनाव आयोग की ओर से दी गई जानकारी में बताया गया कि इनकैश की गई 6060 करोड़ बावन लाख की रकम में से एक तिहाई हिस्सा 2019 के लोकसभा चुनाव और 2023 के विधानसभा चुनाव में इनकैश किया गया है। 2023 में मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मिजोरम और तेलंगाना में विधानसभा चुनाव हुए थे। पार्टी ने 2019 के लोकसभा चुनाव में 1700 करोड़ के इलेक्टोरल बॉन्ड इनकैश किए। इनमें से अप्रैल 2019 में एक करोड़ छियासी लाख और मई 2019 में 714 करोड़ इकहत्तर लाख के चुनावी बॉन्ड इनकैश किए गए। 2023 के विधानसभा चुनावों में पार्टी ने 702 करोड़ के बॉन्ड इनकैश किए। चुनाव आयोग ने बताया कि 2019 से अब तक पार्टी ने कुल 8,633 इलेक्टोरल बॉन्ड इनकैश किए हैं। इनमें से 202 करोड़ रुपए इसी साल जनवरी में इनकैश किए गए। इसके अलावा फरवरी 2020 में 3 करोड़, जनवरी 2021 में 1.5 करोड़ और दिसंबर 2023 में 1.5 करोड़ रुपए इनकैश किए गए। साल 2022 में उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, मणिपुर, गोवा, गुजरात और हिमाचल प्रदेश के विधानसभा चुनावों के दौरान पार्टी ने छह सौ बासठ करोड़ 20 लाख के चुनावी बॉन्ड रिडीम किए।